जैसा कि आज उनहत्तर हज़ार shikshak bharti answer key प्रकरण पर सुप्रीम कोर्ट में बहुत ही बड़ी सुनवाई थी और उसी को लेकर बड़ी अपडेट आ चुकी है, क्योंकि जो सुनवाई है वो लंच के बाद पूरी हो चुकी है और जिससे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो भी छात्र हैं जिनको इसमें नुकसान हुआ है एक नंबर से, उन सभी छात्रों के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट, बहुत ही बिग न्यूज़ यहाँ पर आ चुकी है और सरकार को झटका यहाँ पर लगा हुआ है। जी हाँ, यहाँ पर आज सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये जानने का प्रयास किया गया सरकारी अधिवक्ताओं के माध्यम से कि एक नंबर पर, यानी कि एक नंबर जो फंसा हुआ है answer key मामले में, वो अगर बढ़ाया जाए तो लगभग कितने छात्र रहेंगे, तो उनके अनुसार बताया गया कि लगभग 3500, जबकि जो कि छात्र के अधिवक्ता थे जो उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा सर कि लगभग हजार के आसपास ही छात्र हैं जिन्हें नियुक्ति यहाँ पर मिलेगी और देनी है सरकार को। तो इस पर जो सरकारी अधिवक्ता थे उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में यह बताया कि हमारे पास जो पद हैं वो बिल्कुल भी रिक्त नहीं है, उनहत्तर हज़ार shikshak bharti में मामला पूरी तरह से समाप्त हो चुका है। इसके बाद जो भी छात्र थे जो इस पर केस लड़ रहे हैं, जो लाभ चाहते हैं, उनकी तरफ से, उनके अधिवक्ताओं की तरफ से यह जानकारी दी गई कि सर जब छः की सुनवाई थी, ये छब्बीस छः की जब काउंसलिंग होनी थी तो उस समय भी ये आदेश जारी था कि इन जो छात्र हैं इस पर जो स्टे है इसको रोक के रखा जाए, यानी कि इस प्रकरण पर ये चीज़ है इसके अनुसार रखा जाए इस भर्ती को। लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया, उन सभी रिक्त सीटों पर उन छात्रों को नियुक्ति दे डाली। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सरकारी अधिवक्ता को बहुत ज़्यादा यहाँ पर फटकार लगाई गई, बहुत ज़्यादा डांटा गया कि जब ऐसा आदेश था तो आपने ऐसा क्यों किया। कुल मिलाकर यहाँ पर छात्रों की जीत निश्चित हो चुकी है अभी से कि जो भी लगभग एक हज़ार के आसपास छात्र हैं इनको नियुक्ति मिलना तय हो गया है उनहत्तर हज़ार shikshak bharti में, कोई इसमें दो राय नहीं है। एक अंक सभी छात्रों के बढ़ने वाले हैं, लिख कर यहाँ पर रख लीजिए। सरकार ने बहुत फट-, यहाँ पर सरकार को फटकार लगाई गई है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से और साफ शब्दों में कहा गया है, क्योंकि यहाँ पर, अ, जज साहब ने साफ कहा है कि अगली बार की सुनवाई में आप करेक्ट संख्या बताइए कि कितने छात्र पास होंगे अगर एक अंक और बढ़ाया जाए तो, करेक्ट संख्या बताइए और आपको नौकरी देनी पड़ेगी। उन्होंने सब कह दिया है, चाहे आप पिछले छात्रों को निकाल दीजिए, चाहे जो कर दीजिए, कोई मतलब नहीं। यहाँ तक कि सरकारी अधिवक्ताओं ने यह भी कहा कि हम नई भर्ती निकालने वाले हैं उसमें दे देंगे। उन्होंने जज साहब ने सब मना कर दिया कि कुछ नहीं, इसी में नौकरी देनी पड़ेगी, चाहे आप पुराने वालों को निकालें, गलती आपकी, आपको नौकरी यहाँ पर देनी पड़ेगी, साफ शब्दों में कह दिया है। और लगभग 45 दिनों बाद की, यानी लगभग डेढ़ महीने बाद की यहाँ पर तारीख देखने को मिली है, लेकिन अभी तारीख तय नहीं हुई है। सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई का आजकल सुनवाई है, उसका जैसे ही आदेश जारी होगा हम आपको जानकारी देंगे। वहां पर तारीख लिखकर आ सकती है, ऐसी संभावना है, तो हम आपको स्पष्ट वहां पर ये चीजें बता देंगे। फिलहाल एक नंबर सबके बढ़ने वाले हैं, सबके लिए बहुत ही अच्छी अपडेट आ चुकी है। और अगली अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन मिले।